शुर्पखा के नाक कान कात दिये 14 वर्ष के वनवास के दौरान श्री राम, सीता और लक्षमन पंच्वटी में एक पर्णकुटी बना कर रह रहे थे एक दिन रावन की बहन राक्षसी शुर्पखा आकाश मार्ग से उस ओर से गुजर रही थी तभी वह श्री राम और लक्षमन के सुन्दर और मोहक रूप को देखकर मोहित हो गई वह तुरंथी जमीन पर उतर आई और अतिसुन्दर स्थ्री का रूप बना लिया वह सुसजरित सुन्दर स्थ्री श्री राम को रिजाने के लिए उनके पास गई और उससे विवाह करने ही तु आगरह करने लगी तब श्री राम ने सीता का ध्यान करके कहा कि मेरा छोटा भाय कुमार है वो सुन्दरी लक्षमन के पास जाकर विवाह करने का आगरह करने लगी तब लक्षमन ने कहा मैं तो उन प्रभू का दास हूँ अता पराधीन हूँ मुझसे विवाह करने में तुम्हें सुक प्राप नहीं होगा क्योंकि सेवक को सुक प्राप नहीं होता वह सुन्दरी पुना श्री राम के पास गई और राम ने उसे पुना लक्षमन के पास भेज अब लक्षमन ने फिर उस सुन्दरी को समझा कर राम के पास भेजा तो वह रूध होकर अपने भीशन रूप में प्रकट हो गई उसे इस रूप में देखकर श्रीराम का इशारा पाते ही लक्षमन ने तुन्थी शुर्था को बिना नाक और कानकी कर दिया अब शुर्था ऐसी लग रही थी मानो काले परवत से गेरू की धारा भरही हो वह और भी विक्राल हो गई